Welcome back. आज जो मेरा टॉपिक है वो motivation letter या statement of purpose है। जब भी आप इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ में मास्टर्स के लिए अप्लाई कर रहे होते हैं, पीएचडी के लिए अप्लाई कर रहे होते हैं या कहीं जॉब वगैरह के लिए अप्लाई करते हैं, तो आपसे एक रिक्वायरमेंट वो मांगते हैं कि आप अपना motivation letter या statement of purpose आप उन्हें दें। तो कौन से ऐसे स्टेप्स हैं, क्या आपने फ्लो मेंटेन करना होता है motivation letter लिखते हुए, और कौन सी जो इंपॉर्टेंट थिंग्स हैं वो आपने कंसिडर करनी होती हैं बिफोर अप्लाइंग motivation letter. तो मैं आपके साथ अपना motivation letter शेयर करूंगा एज अ सैम्पल। जिस motivation letter की बेस पे मैंने अप्लाई किया था इटली की टॉप यूनिवर्सिटीज़ में, यूनिवर्सिटी ऑफ बोलोनिया, स्पेंजिया और जेनोवा में, और वहाँ से मुझे एक्सेप्टेंस आई थी। और सेम motivation letter मैंने यूज़ किया था university of South Eastern Norway में, और यहाँ से भी मुझे एक्सेप्टेंस आई थी। और मैं अभी अपनी मास्टर स्टडीज़ यहाँ से कंप्लीट कर रहा हूँ industrial IT and automation में। तो स्टार्ट करते हैं कि कौन सी चीज़ें आपने कंसिडर करनी होती हैं motivation letter लिखते हुए, कौन सी चीज़ें हैं जिनको आपने अवॉइड करना होता है motivation letter में। तो सबसे पहले अगर देखें तो आपका एक इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ होता है, आपने इसमें अपना इंट्रोडक्शन करवाना होता है। आपने इसका स्टार्ट ऐसे लेना है कि जो भी आपने डिग्री की हुई है उससे रिलेटेड आपने जो मतलब प्रीवियस डिग्री है आपने वो उसका आपने इंट्रोडक्शन देना है। मैंने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की थी तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स, उसके बाद आपने क्या किया कि आपने क्या क्या स्किल्स आपने गेन की हैं, आपने उन स्किल्स का बताना होता है जो आपकी मतलब आगे नेक्स्ट जो स्टडीज़ हैं, जैसे आप मास्टर जिसमें करना चाह रहे हैं, जिसमें पीएचडी करना चाह रहे हैं, उससे रिलेटेड आपने जितनी भी स्किल्स जो हैं, जितने भी सब्जेक्ट्स आपने पढ़े होते हैं अपने बैचलर, बैचलर लेवल पे अपनी प्रीवियस डिग्रीज में, तो वो आपने बताने होते हैं। तो वो आपने अपने उनका जिक्र किया कि आपने कौन कौन से सब्जेक्ट्स पढ़े हैं, वो आपने इसमें बता दिया। उसके बाद आपका आता है कि आपने जो प्रीवियस आपकी डिग्री की है उसके बारे में बताना होता है कि आपने क्या क्या इस डिग्री से गेन किया और क्या आपका ग्रेड्स था और किस यूनिवर्सिटी से और किस ईयर में आपने ये डिग्री कंप्लीट की है। और सो फर्स्ट पैराग्राफ को आपने एंड कैसे करना होता है कि आपने लिखना होता है कि इन फ्यूचर आप अपने आप को किस पोजीशन पे देखना चाह रहे हैं। मैं जिसमें अप्लाई करना चाह रहा हूँ, मैं जिस मेरी जो फील्ड थी वो industrial IT and automation थी, तो मैंने लिखा कि मैं फ्यूचर में जो है वो growth of industrial IT and automation का जो है इसमें जो मेरा सक्सेसफुल रोल होगा, तो ये आपने यहाँ पे लिखना होता है। इसके बाद ये आपका पहला पैराग्राफ एंड हो गया। इसके बाद आता है नेक्स्ट पैराग्राफ। तो नेक्स्ट पैराग्राफ में क्या होता है कि आप जो फर्दर स्टडीज़ जिस भी सब्जेक्ट में करना चाह रहे हैं उसका आपने यहाँ पे नाम लिखना होता है, और आप इस सब्जेक्ट में क्यों आना चाह रहे हैं, क्या आपको ऐसी मोटिवेशन थी कि आप ये सब्जेक्ट चूज़ करना चाह रहे हैं फ्यूचर स्टडीज़ के लिए, जो भी आप स्टडी करना चाह रहे हैं जिसमें। तो मेरी इंडस्ट्रियल IT and automation थी, तो आपने उसका मतलब प्रीवियस बैकग्राउंड एक प्रोवाइड करना होता है कि ये मुझे मोटिवेशन थी जिसकी वजह से मैं ये करना चाह रहा हूँ। तो मैंने लिखा कि मैंने बैचलर्स में जो अंडर ग्रेजुएट लेवल था वहाँ से मैंने एक्सपीरियंस गेन किया, उसको यूटिलाइज करते हुए मैं industrial IT and automation करना चाह रहा हूँ। फिर मैंने उसको सपोर्ट करने के लिए जाहिर सी बात है कोई चीज़ आपने लिखनी होती है, तो मैंने लिखा कि जो मेरा फाइनल ईयर प्रोजेक्ट था, इसी तरह आपका भी जो कोई फाइनल ईयर प्रोजेक्ट है, जो आपने कोई मेजर अचीवमेंट की हुई है आपने प्रीवियस डिग्री में, वो आपने लिखनी है। तो मेरा जो ये था IoT based distribution automation, ये टोटल आईओटी ऑटोमेशन से रिलेटेड है, तो मैंने इसका जिक्र किया यहाँ पे। और इसमें मैंने जो जो काम किए थे ऑटोमेशन के वो मैंने यहाँ पे लिखा और जो मॉड्यूल्स वगैरह यूज़ किए, इसका आपने एक थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देना होता है इसको सपोर्ट करने के लिए, ये अपनी मोटिवेशन को स्ट्रांग बनाने के लिए। और फिर मैंने लिखा कि I have got lot of motivation, जो मेरा फाइनल ईयर प्रोजेक्ट था उससे मैंने बहुत ज़्यादा मोटिवेशन हासिल की और उसके बाद मैंने काफ़ी सारा रिसर्च वर्क वर्क भी किया, क्योंकि फाइनल ईयर प्रोजेक्ट पे मैं थीसिस रिपोर्ट एक लिखनी होती है तो वो भी लिखी। ये सारा कुछ मैंने इसको सपोर्ट करने के लिए किया कि ये जो मेरी मोटिवेशन है ये उसको स्ट्रांग बनाता है। तो ये इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन में मैंने बहुत सारा काम किया, तो इसी में मैं अपना फर्दर जो है वो कंटिन्यू भी करना चाह रहा हूँ। फिर इसके बाद हमारे पास आता है थर्ड पैराग्राफ। तो थर्ड पैराग्राफ में आपने कोई जो भी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ की होंगी उसके बारे में आपने बताना होता है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि आप अपनी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ जो आपकी हैं वो आप यहाँ पे डिस्कस करें, क्योंकि वो देखते हैं कि ये सिर्फ एज आ स्टूडेंट ही मतलब फील्ड में का, काम कर रहा है या फिर इसकी कोई एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ भी हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं आपकी जो एक्स्ट्रा स्किल्स होती हैं। तो वो आपने लिखना होता है कि मैं सिर्फ मतलब स्टडीज़ के लिए लिमिट नहीं रहा, आपने कोई अगर फास्ट मतलब पार्टिसिपेशन की है आपने किसी कल्चरल फेस्टिवल में स्कूल कॉलेज लेवल पे, वो आप उसका जिक्र करें यहाँ पे। और कोई अगर आपने इसके अलावा कोई आपकी अचीवमेंट है तो वो आपने लिखनी है, कोई आपने वॉलंटियरली वर्क किया है किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ तो वो आपने यहाँ पे लिखना होता है सिंपल। उसके अलावा अगर आपकी कोई और हॉबीज़ हैं जो भी, जैसे मेरे केस में मैं लैंग्वेजेस जो हैं वो मुख्तलिफ जो हैं वो उनमें मेरा इंटरेस्ट था तो उसका मैं जिक्र करता हूँ यहाँ पे। आपकी अगर कोई जो भी हॉबीज़ हैं जो भी आप आपने वो सिंपल यहाँ पे लिखना होता है। इसके अलावा अपार्ट फ्रॉम this जो आपने जिस कंट्री में जा रहे हैं उसका थोड़ा बहुत आपको पता होना चाहिए उसके बारे में, उसकी कौन सी चीज़ें जो आपको अट्रैक्ट करती हैं उसके बारे में आपने यहाँ पे लिखना है। और उसके कोई कोई जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जैसे कोई उसका मतलब कोई इंपॉर्टेंट लॉ वगैरह, कोई मतलब जो ऐसी चीज़ है जो आपको बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट कर रही है, तो जिस वजह से आप उस कंट्री को ज्वाइन करना चाह रहे हैं, उस कंट्री जाना चाह रहे हैं एजुकेशन हासिल करने के लिए, उसके बारे में अगर आपको कुछ पता है तो लिख दें, अदरवाइज इसको रहने दें। ये आप अगर कोई इसके बारे में कोई आपकी चीज़ आपको मतलब चीज़ कोई पसंद है जिसका आपको नॉलेज है अच्छा खासा, तो आप यहाँ पे उसका जिक्र भी कर सकते हैं। तो ये होते हैं आप, ये आपके हो गए तीन पैराग्राफ। इसके बाद हम चलते हैं चौथे पैराग्राफ पे। इसके बाद आपके पास आता है आपका फोर्थ पैराग्राफ। ये आपका कंक्लूडिंग पैराग्राफ होता है, इसको आपने अच्छे से जो है वो बताना होता है, इसका आपने जब मतलब अच्छी ज़बरदस्त किस्म की जो है वो एंडिंग इसकी करनी होती है। तो इसमें आप बताएंगे कि आप जो फील्ड में अप्लाई करना चाह रहे हैं जिसमें, और उस फील्ड का उस कंट्री में क्या मतलब स्कोप है, उसमें किस लेवल पे वो जा रही है, तो उसके बारे में आपने बताया। जैसे इंडस्ट्रियल IT and automation मेरी थी, वो नॉर्वे के अगर मैं हवाले से बात करूं तो ये इस वक्त इस पर अभी टॉप पे जा रही है नॉर्वे में। तो उसके अलावा फ्यूचर में ये जो है ये इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन की जो है ये इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है एक। और उसके बाद आप जो जिस यूनिवर्सिटी में आप जिस कोर्स में जा रहे हैं तो उससे आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं और आप उस यूनिवर्सिटी को क्या देना चाह रहे हैं। तो मेरे केस में अगर university of south eastern Norway थी तो उसके बारे में मैंने लिखा कि यहाँ से जो एमएससी मेरे लिए होगी उससे मेरे ये होप्स हैं, ये उम्मीद हैं इस। और इसके बाद जो है कंप्लीशन ऑफ एमएससी जो है वो मैं अपने आप को किस लेवल पे जो देखूंगा वो आपने यहाँ पे उसका जिक्र करना होता है। और ये यूनिवर्सिटी की जो आपकी जो सर्विसेज होंगी, उनके फैसिलिटीज़ होंगे, उसके अंडर जो है मैं अपने आप को एक्सेल करूँगा और ग्रो करूँगा और ये मैं अचीवमेंट हासिल करूँगा। ये आपने यूनिवर्सिटी के बारे में बताना होता है। और एंड पे आपने लिखना होता है कि ना सिर्फ आप जो है वो उस यूनिवर्सिटी का जो साइंटिफिक रिसर्च है, आप उसकी रिसर्च को पोटेंशियल में उसमें इजाफा करेंगे उसके डिपार्टमेंट में, बल्कि आप जो है उसकी कल्चरल लाइफ, क्योंकि आप एक डिफरेंट कल्चर से उस कंट्री में जा रहे हैं, तो आप उसकी कल्चरल लाइफ जो है उसकी उसको भी इनरिच बनाने की कोशिश करेंगे। तो ये motivation letter. उसके बाद आपने क्या करना होता है, सिंपल आपने अपना नाम और अपने ईमेल एड्रेस और अपना जो है वो एड्रेस वगैरह लिख देना होता है यहाँ पे। तो ये मेरा motivation letter या statement of purpose थी जिसकी बेस पे मैंने अप्लाई किया था। और हर स्टूडेंट जो है वो अपना बेहतर से बेहतर motivation letter लिख सकता है, क्योंकि ये मैंने सिर्फ एज अ सिंपल आपके साथ शेयर किया है। तो अब ऐसा नहीं करना होता कि कुछ स्टूडेंट्स हो सकता है ऐसे होंगे जो बिल्कुल दूसरे का motivation letter copy paste करके मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई करना स्टार्ट करते हैं। कुछ यूनिवर्सिटीज़ में क्या होता है कि प्लेजरिज्म चेकिंग का मैकेनिज्म होता है। अगर आप हो सकता है किसी दूसरे बंदे का motivation letter आप एज it is जो उसने लिखा होता है उसी तरह आप कॉपी पेस्ट करके आप भी बिल्कुल सेम चीज़ें लिख के उस यूनिवर्सिटी में अगर अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे अगर उनका प्लेजरिज्म मैकेनिज्म हुआ तो वो आपके लिए अच्छा नहीं होगा। तो आपने इसमें अपने वाले लिहाज से चेंजिंग करनी है, क्योंकि हर स्टूडेंट अपना motivation letter बेस्ट लिख सकता है, वो अपने बारे में बस जानता होता है। तो हर स्टूडेंट को चाहिए कि वो अपना motivation letter लिखे। मेरा सिर्फ इसका शेयर करने का मकसद ये था कि एज अ सैम्पल आपके साथ शेयर करूं कि आपने किस तरह एक motivation letter का फ्लो बनाना है और कौन सी चीज़ें उसमें ऐड करनी है और क्या क्या चीज़ें आपने रखनी है। तो मेरा ये जो motivation letter था, मेरी जो डिग्री थी प्रीवियस वो इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड थी। मैंने जब जो फ्यूचर में मैं मास्टर्स जिसमें अभी कर रहा हूँ वो मेरी इंडस्ट्रियल IT and automation थी। तो इसके हवाले से कम्बिनेशन जो मेरा बनाया हुआ है वो ये कम्बिनेशन था और ये मैंने एक अच्छा कम्बिनेशन बनाया था। हर स्टूडेंट अपना लिख सकता है, आपकी जो फील्ड है, आप जिस फील्ड में हैं, अगर आपको मेडिकल साइंसेज की फील्ड है, आप उस हिसाब से उसको जोड़ने की कोशिश करें कि उसमें आपकी प्रीवियस क्या डिग्रीज थी। इसी तरह अगर आपकी बिजनेस से रिलेटेड हैं तो उसको आप अपने हवाले से लिखें, अपने हिसाब से लिखें। तो उम्मीद है कि आपको इससे काफ़ी हेल्प मिली होगी। ये सिर्फ एज अ सैम्पल आप इसे यूज़ करें और आप अपना बेस्ट से बेस्ट इसको बनाने की कोशिश करें, क्योंकि मे भी आप मेरे से बहुत अच्छा motivation letter लिख सकते हैं। तो वीडियो अगर अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, बाकी लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि उनको भी ये आइडिया हो, क्योंकि बहुत मुश्किल काम होता है शुरू शुरू में motivation letter लिखना। एज अ न्यू स्टूडेंट जब आप अप्लाई कर रहे होते हैं तो हमें नहीं पता होता कि इन चीज़ों को हमने देखना होता है, कौन सी चीज़ें इंक्लूड करनी होती हैं, कौन सी चीज़ें एक्सक्लूड करनी होती हैं। तो I hope आपको यहाँ से हेल्प मिली होगी।